तू बीच के फ्लैट इन मोसी, आज के इस वीडियो में हम तू बीच के सेंपल फ्लैट का वाक्तुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको इसके प्रोजेक्ट के बारे में बताना चाहूंगा, यह प्रोजेक्ट मोसी का वन अफ दा लाजिस्ट प्रोजेक्ट है, यह प प्रोजेक्ट का क्लव हाउस, और क्लव हाउस में First Floor पर Gymnasium है, इस चैनल पर हम New Launch Property, Under Construction Property, 2BHK, 3BHK, 4BHK Sample Flat के वीडियो और Interiors के वीडियो लेकर आते हैं, ज़िए आप इस चैनल पर पहली बार आये हैं, तो Please Subscribe this channel, और Bell आईकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और यह है चिल्ड्रन प्ले एरिया चिल्ड्रन प्ले एरिया के सामने ही यहां पर है एक मंदिर काफी रिच अमेनिटीज का यह प्रोजेक्ट है चल्गे अब देखते हैं सेंपल फ्लेट इस फ्लेट का कार्पेट एरिया है 751 सुकर फिट यह है एंट्रेंस और यहां पर मिलती है आपको एक एंट्रेंस लोबी एंट्रेंस लोबी का साइज है 4.7 इंटू 2.11 और यहां पर दिया गया है लीविंग और डाइनिंग रूम लीविंग और डाइनिंग का साइज है 16.7 इंटू 11 और लीविंग के साथ आपको यहां पर मिलती है फूल बिट की बालकनी और बालकनी का साइज है 14.7 इंटू 5 बालकनी का साइज है यहां पर आप चार्च आराम से रख सकते हैं यह है किचन का साइज है 8 इंटू 8 किचन में दिया गया है एक बड़ा यहां पर आपको दो टेप मिल जाते हैं किचन के साथ इंक्लूडिड है ड्राई बालकनी ड्राई बालकनी का साइज है 8 इंटू 2.11 यहां पर चिल्डर बैडरूम का साइज दिया है 10 इंटू 10 और यहां पर बाडरोग के लिए स्पेस है यहां पर 5 इंटू 2 का एक वाडरोग डिजाइन करवा सकते हैं और यह सामने स्टडी टेवल के लिए स्पेस दिया गया है जिसका साइज है 3.7 इंटू 1 और चिल्डर रूम के सामने दिया गया है है हैंडवास एरिया और इसी के बाजू में है कोमन वास्रूम कोमन वास्रूम का साइज है 4.1 इंटू 8 चलिए देखते हैं मास्टर बैडरूम को यह सामने है मास्टर बैडरूम मास्टर बैडरूम में जाने से पहले यहां पर दिया गया है मास्टर बैडरूम मास्टर बैडरूम का साइज है 7.10 इंटू 4.10 मास्टर बैडरूम भी काफी स्पेसेस है और यह है मास्टर बैडरूम मास्टर बैडरूम का साइज है 12 इंटू 10 और यहां पर स्टेडी टेविल के लिए लगसे एक स्पेस दिया गया है इसका साइज है 3.7 इंटू 2 यदि आप इस फ्लेट में इंट्रस्टिड हैं और इस प्रजेट की साइड विजिट करना चाहते हैं तो आप हमें सिक्रीन पर दियो है इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या वर्ट्सअप कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग आपको सारी इंफ्रमेशन क्विकली मिल जाएगी